हेलो एवरीवन, आज हम पढ़ने वाले हैं बजट का पार्ट नाइन्थ। जो लोग मुझे पहली बार सुन रहे हैं उनके लिए मैं ये इन्फॉर्मेशन दे दूं, इंडियन इकोनॉमिक सीरीज चल रही है यूपीएससी 2024 प्रीलिम्स कम मेंस के लिए। इसमें पूरे टॉपिक्स मैं कवर करूंगा। ऑलरेडी लेक्चर नंबर वन हो गया है economic growth and economic development, वो आपको सुनना है, वो चार पार्ट का है। उसके बाद में हम लेक्चर नंबर टू शुरू करें हैं जो कि बजट है, क्योंकि बजट आने वाला है इसलिए ये बजट पढ़ना बहुत ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि वो बजट अपने को समझ में आना 2024 का। सो बजट हमारा लेक्चर टू है और उसमें ऑलरेडी आठ पार्ट हम पढ़ चुके हैं, ठीक है। ये हमारा नाइन्थ पार्ट है बजट का, ठीक है। चलो शुरू करते हैं। जो लोग मुझे पहली बार सुन रहे हैं UPSC CSE और मेंस mentorship के लिए या PSIR long term test series mentorship के लिए आप कॉल कर सकते हैं nine seven zero one double seven two one eight seven. Description में भी मैं नंबर दे चुका हूँ। सो आप one to one demo session कर सकते हैं मेरे साथ और आप समझ सकते हैं कि क्या अपना अप्रोच रहेगा और आपके जो भी स्किल्स लेवल रहेंगे, लर्निंग लेवल्स रहेंगे, अगर वो फिट बैठता है तो we can do better in everything, ठीक है। चलिए, तो आज हम पढ़ने वाले हैं तीन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में। Taxation किस तरीके से लगाया जाता है। ओके, हमारे country में या अदर कंट्रीज में अगर हम टोटली देखें तो तीन तरह के taxation system होते हैं, progressive taxation system, regressive, proportional. Major aim of taxation क्या हो सकता है? मेजर एम ऑफ taxation क्या हो सकता है? तो बेसिकली छोटी सी चीज़ है समझने के लिए, गवर्नमेंट को पैसे होना है तो गवर्नमेंट के लिए मनी रेस करने के लिए ये एक अच्छा सिस्टम है जिससे गवर्नमेंट को पैसे आते हैं, जिसे हम बोलेंगे रेवेन्यू बोलेंगे। क्योंकि गवर्नमेंट रोड डालती है, गवर्नमेंट डैम्स कंस्ट्रक्ट करती है, गवर्नमेंट इलेक्ट्रिसिटी पावर प्लांट बढ़ाती है, गवर्नमेंट गरीब को हेल्प करती है, तो ये पूरा पैसा गवर्नमेंट के पास कहाँ से आएगा? ये पूरा पैसा गवर्नमेंट टैक्सेस से कलेक्ट करती है। तो अभी बोरोइंग भी करती है, करेंसी प्रिंटिंग भी होता है, तो वो अलग बात है। अभी हमारे डिस्कशन के लिए टैक्स गवर्नमेंट क्यों लगाती है? बेसिकली गवर्नमेंट के पास बहुत सारे एक्सपेंडिचर्स होते हैं, इकोनॉमिक डेवलपमेंट, सोशल डेवलपमेंट करना है, डिफेंस की सिक्योरिटी करना है, इन सब चीज़ों के लिए गवर्नमेंट को पैसे चाहिए और one source of money government के पास taxation होती है, ठीक है ना। अभी क्वेश्चन ये है, India में अगर हम देखेंगे तीन तरह के, या वर्ल्ड में भी तीन तरह के सिस्टम्स होते हैं, progressive taxation system, proportional, regressive. इसके बारे में हम आराम से पढ़ेंगे अभी, ठीक है। चलिए, ओके, अपने country में एक टैक्स होता है जिसका नाम है ad valorem, ad valorem tax. Valorem means value, ad means add करना, मीन्स लगाना, ऐसा समझ सकते हैं, बट मैं जस्ट समझाने के लिए बोल रहा हूं आपको। हमारे country में और बहुत सारे कंट्रीज में, डेवलप्ड और डेवलपिंग कंट्रीज में बेसिकली इस तरह का taxation system होता है। इसका मतलब क्या है? मतलब ये है गवर्नमेंट यहाँ पे टैक्स लगाती है ऑन वैल्यू के ऊपर लगाती है, दैट्स ऑल, और कुछ नहीं। जो country में वैल्यू के ऊपर टैक्स लगता है, एक आइटम को वैल्यू होती है तो वैल्यू के ऊपर जो country में टैक्स लगता है तो हम बोलेंगे ad valorem taxation system. Okay, ऐसे कंट्रीज में वैल्यू के ऊपर टैक्स लगता है और टैक्स काइंड में कलेक्ट नहीं किया जाता है। Tax is not collected in the form of kind but it is collected in the form of value और मनी। इस system को हम बोलेंगे ad valorem taxation system, where the tax is levied on the basis of the value of the product. अब प्रोडक्ट इतना बड़ा लॉरी है, ठीक है, लॉरी की taxation 10% ही हो सकती है, बट एक डायमंड इतना अच्छा सा छोटा है पर उसकी taxation 20% भी हो सकती है, ठीक है। तो मतलब क्या है, size of the material is irrelevant है हमारे पास, वो रिलेटिव नहीं है, वो हमें कंसिडर नहीं करते हैं हम, size of the material consider नहीं करते, कहाँ से ला रहे हैं भी कंसिडर नहीं करते, क्या India में प्रोड्यूस हो रहा है, क्या फॉरेन country में प्रोड्यूस होके यहाँ पे ला रहे हैं हम, ये सब कंसिडर नहीं करते हैं। हम बेसिकली करते क्या है, हाँ ये प्रोडक्ट है, इसकी वैल्यू इतनी है तो ये टैक्स लगाएंगे, ये प्रोडक्ट है इसकी वैल्यू इतनी है तो वैल्यू के ऊपर टैक्स लगाएंगे। कहाँ से ला रहे हैं या साइज ऑफ द ऑब्जेक्ट और item is immaterial for our taxation system. तो ad valorem taxation में ये चीज़ों के ऊपर आपको ध्यान रखना है, ठीक है, राइट, फाइन। तो हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, जो लोग मुझे पहली बार सुन रहे हैं पुराना लेक्चर देखिए, उसमें मैं बोला हूँ कि टैक्स हमारे पास कैश में कलेक्ट किया जाता है, लेबर इक्विवेलेंट में कलेक्ट नहीं किया जाता है। टैक्स दो तरह के होते हैं, डायरेक्ट टैक्स, इनडायरेक्ट टैक्स होता है। टैक्स इंडिविजुअल पे भी लगता है, टैक्स ऑर्गेनाइजेशन पे भी लगता है, ठीक है। मैं टैक्स एक डोनेशन चैरिटी नहीं है, टैक्स एक ऑब्लिगेशन है, एनफोर्स कंट्रीब्यूशन है जो गवर्नमेंट हमारे पास से लेती है, हम वॉलेंट्री देना नहीं चाहते बट गवर्नमेंट ऑब्लिगेट करती है कि नहीं तुम दो। तो ये बेसिक चीज़ें मैं taxation के बारे में पुराने लेक्चर्स में बोला हूँ, उसका एक्सटेंशन ही हम ये पढ़ रहे हैं, ठीक है। अभी हम पढ़ने वाले हैं progressive taxation system. ये क्या है? Regressive taxation system पढ़े, पढ़ेंगे हम, ओके, और proportional.
Okay, taxation system. अब क्वेश्चन बहुत सिंपल है सर, एक taxation system रहा तो हो ही गया ना, तीन तीन taxation system की क्या ही जरूरत है। ओके, तो उससे अपने को एक इंपॉर्टेंट चीज मालूम होनी चाहिए। पहली बात, हम टैक्सेशन क्यों लगाते हैं, अगर उसके हम ऑब्जेक्टिव्स पढ़ लें तो हमें नॉर्मली ये इन चीज़ों का भी समझ में आ जाएगा। ओके, ऑब्जेक्टिव्स ऑफ टैक्सेशन बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, बहुत सारे यूट्यूब चैनल्स पे है ही नहीं, तो हमें पढ़ना बहुत ज़रूरी होता है, कोई ना कोई तो कंप्लीट करना, राइट, चीज़ें बच्चों के लिए, ठीक है। सो टैक्सेशन के अगर हम ऑब्जेक्टिव्स पढ़ेंगे ना, तो ये तीन टाइप्स ऑफ taxation system इसलिए एग्जिस्ट करते हैं बिकॉज ऑफ दैट बोल के अपने को पता चल जाएगा, मालूम होता अपने को। तो टैक्सेशन ऑलरेडी मैं बोल चुका हूं कि गवर्नमेंट को पैसे चाहिए, गवर्नमेंट रेज करना है उनको मनी। टैक्सेशन इन्फ्लेशन कंट्रोल करने के लिए भी लगाया जाता है, ठीक है। Taxation inequalities of income reduce करने के लिए भी लगाया जाता है, इनइक्वालिटीज ऑफ इनकम रिड्यूस करने के लिए भी लगाया जाता है टैक्सेशन, ठीक है। सो टैक्सेशन गवर्नमेंट के लिए पैसा चाहिए उनको, इंफ्रास्ट्रक्चर आप यहाँ पे और एक लिख सकते हैं, सोशो इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए भी, सोशल सोसाइटी डेवलप होने के लिए, इकोनॉमी डेवलप होने के लिए भी हमें टैक्सेशन लगाना पड़ता है। तो ये चार इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव्स हैं, इस वजह से हम टैक्सेशन लगाते हैं। और ये चार ऑब्जेक्टिव उसके ऊपर ही ये तीन taxation system बेस्ड हैं। ओके, चलो देखेंगे वन बाय वन। तो ये progressive taxation system basically progressive और ये प्रोपोर्शनल दो जो taxation system है, ये इनइक्वालिटीज ऑफ इनकम का ऑब्जेक्टिव पूरा करने के लिए ये दो यूज किए जाते हैं। इससे हम ये भी फुलफिल करते हैं, ठीक है, इससे हम ये भी फुलफिल करते हैं। और ऑब्वियसली तीन भी taxation system में गवर्नमेंट को पैसे तो आएंगे, तो फिर ये भी फुलफिल कर सकते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है कि ये taxation system में हम एक ही ऑब्जेक्टिव अचीव करेंगे, ये taxation system में हम चार के चार ऑब्जेक्टिव अचीव कर सकते हैं, बट बेसिकली हमारा फोकस ये taxation system में इनइक्वालिटीज रिड्यूस करने का होता है। बाकी का तो ये तो कॉमन है, होगा ही होगा, ये जो है ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं होता है। कंसंट्रेशन हमारा बेसिकली यहाँ पे होता है। प्रोग्रेसिव और proportional taxation system में इनइक्वालिटीज ऑफ इनकम हम ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट करते हैं, उसका वो डायरेक्ट ऑब्जेक्टिव है, बाकी पूरे सेकेंडरी ऑब्जेक्टिव्स आप कह सकते हैं, ठीक है। चलिए अभी हम इसके डिटेल में पढ़ेंगे progressive taxation system के बारे में। Okay, PTS progressive taxation system.
तो इसका एक ऑब्जेक्टिव हम पढ़े हैं, दैट इज कॉल्ड एज, हम यहाँ पे इनइक्वालिटीज ऑफ इनकम को रिड्यूस करने वाले हैं with the help of this taxation system. हम क्या करने वाले हैं, डिक्रीज करने वाले हैं with the help of our progressive taxation system. अब क्वेश्चन ये है, बहुत सारे स्टूडेंट्स मुझे ये भी पूछते हैं कि sir what is the meaning of inequalities of income. अब है थोड़े बच्चे रहते, थोड़े स्टूडेंट्स रहते जिसको छोटी-छोटी चीज़ों को अगर उनके जो भी ब्लॉक्स अगर रिमूव करेंगे ना तो उनको कॉन्सेप्ट्स बहुत एडवांस कॉन्सेप्ट ईजी समझ में आते हैं, बट बेसिक चीज़ें अगर उनकी क्लियर नहीं हुई ना तो उनको एडवांस कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आते। थोड़े लोग क्या है एडवांस कॉन्सेप्ट ही समझ लेते हैं, बेसिक कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आता, ऐसे भी है हमारे पास, ठीक है। चलिए, इनइक्वालिटीज ऑफ इनकम का मतलब है एक फैमिली है, फैमिली में 10 लोग रहते हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। इसमें से 4 लोगों के पास अगर इनकी एवरेज इनकम देखेंगे तो 80,000 है, बाकी के 6 लोगों की अगर हम एवरेज इनकम देखेंगे तो इनकी 40,000 है। सो 80 और 40 के बीच में जो डिफरेंस होता है ये दो ग्रुप का इनइक्वालिटीज ऑफ इनकम ही कहा जाता है। इसे ही कहते हैं हम income inequalities, inequalities in income, ठीक है। अब यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है, ये लोग 80,000 रुपए में अपने नीड्स फुलफिल करेंगे, वांट्स फुलफिल करेंगे, सोशल सिक्योरिटी रिक्वायरमेंट्स फुलफिल करेंगे और घर खरीदेंगे, सब खरीदेंगे, क्योंकि 80,000 सफिशिएंट हो जाते हैं, ठीक है। बट ये जो 40,000 रुपये वाले हैं ये सिर्फ क्या है, नीड्स ही कंप्लीट करेंगे। फॉर एग्जाम्पल नीड्स ही कंप्लीट करेंगे, बट वांट्स एंड ऑल वो कंप्लीट नहीं कर सकते हैं 40,000 रुपये में। गेटिंग माय पॉइंट हियर. तो अभी क्या करना है गवर्नमेंट को, जिसके पास 80,000 रुपए आ रहे हैं वो पूरे कंप्लीट कर रहा है, जिसके पास 40,000 रुपए आ रहे हैं वो नीड ही कंप्लीट कर रहा है। तो गवर्नमेंट करना क्या चाहती है, इनके पास से जो 80,000 कमा रहे हैं ना, तो 10,000 रुपए इनके पास लेकर इनको देना चाह रही है, जो 40,000 रुपए कमा रहे हैं ऑन एन एवरेज इनको देना चाह रही है, ठीक है। तब ये क्या करेंगे, अपने नीड्स और वांट्स दो भी फुलफिल करेंगे। पहले नीड्स फुलफिल कर रहे थे, अभी वांट्स फुलफिल करेंगे। तो पहले इन दोनों में डिफरेंस कितना था, 40,000 था। अब गवर्नमेंट ने इनके पास 80 से गवर्नमेंट ने 10,000 गवर्नमेंट ने इनके पास से ले लिया है, तो इनके पास कितना बचा, 70 बचा। इनके पास कितना हो गया, 40 के ऊपर और 10,000 रुपये एक्स्ट्रा आ गए, तो इनके पास 50 हो गया। सो 50 और यहाँ पे 20,000 का डिफरेंस है, आप यहाँ पे देखिए, ठीक, ठीक है। अभी दोनों के बीच में 40,000 का डिफरेंस था पहले, टैक्स के वजह से गवर्नमेंट ने क्या किया है, दोनों के बीच, बीच का डिफरेंस 20,000 कर दिया है। तो इनकम की जो इनइक्वालिटीज जो पहले 40,000 थी, थी दो ग्रुप के बीच में, अभी इनकम की इनइक्वालिटी 20,000 ही है। तो यहाँ पे बेसिकली और एक ऑब्जेक्टिव भी आप लिख सकते हैं, जो कि मैं थोड़ी देर पहले 4 ऑब्जेक्टिव दिया, वहाँ पे आप और एक ऑब्जेक्टिव लिख सकते हैं कि taxation system से गवर्नमेंट रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम करती है। क्या करती है, बहुत इंपॉर्टेंट है, लिख लेना वहाँ पे।
ठीक है, यहाँ पे लिख लेना। टैक्सेशन का और एक ऑब्जेक्टिव क्या है? रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम होता है। जिसके पास ज्यादा पैसे हैं उनके पास से पैसे लेके, जिसके पास पैसे नहीं है पहले उनको पैसे देंगे, जिसके पास कम पैसे हैं फिर उनको थोड़े पैसे देंगे, जिसके ब-, जो नीड्स फुलफिल नहीं करते हैं तो उनको नीड्स के लिए पैसे देंगे, जो वांट्स फुलफिल नहीं कर पाते हैं जो उनको वांट्स के लिए पैसे देंगे। ठीक है, I guess this is all clear to you. तो ये पूरा प्रोसेस क्या हुआ यहाँ पे? पहली बात तो गवर्नमेंट Progressive Taxation System इसलिए लगाती है कि इनइक्वालिटीज ऑफ इनकम को कम करना है। अब इनइक्वालिटीज का मतलब क्या है? घर में 10 लोग हैं, 4 लोग अस्सी हजार रुपए कमा रहे हैं और एवरेज, और बाकी के छह, छह लोग चालीस हजार कमा रहे हैं। दोनों में क्या डिफरेंस है? दो ग्रुप में डिफरेंस है चालीस हजार का, इसको ही हम बोलेंगे inequalities of income. So government taxation लगा के क्या करती है, अस्सी हजार जिसके पास होते हैं उनके पास से दस हजार ले लेती है। ठीक है, पहले डिफरेंस कहता था अस्सी और चालीस, दो में डिफरेंस चालीस था, तो गवर्नमेंट अस्सी में से दस हजार रुपये गवर्नमेंट ले लेती है, वो दस हजार रुपये चालीस हजार वालों को दे देती है। सो चालीस हजार वालों के पास हो गए पचास और इनके पास हो गए सत्तर। अभी डिफरेंस कितना हुआ? बीस हजार। तो इनकम की जो इनइक्वालिटी पहले चालीस हजार थी, अभी कम हुई नहीं हुई, हो गई। So income inequality is reduce और not? Yes. So needs, जो, जो नीड्स पूरे नहीं कर रहे हैं वो नीड्स पूरे कर लेंगे, जो नीड्स पूरे कर चुके हैं वो वांट्स पूरे कर चुके, कर लेंगे। स्लोली स्लोली इनके बराबर वो आना चाहिए one day in our country. तब हम बोलेंगे कि हमने socialistic pattern of society establish की है, जो कि डीपीएसपी में मेंशन है। तब हम बोलेंगे India has achieved a welfare state. Welfare state का मतलब है पूरे सिटीजन्स हमारे पास फेयरिंग वेल, अच्छे से फेयर कर रहे हैं, मतलब हर एक के पास नीड्स और वांट्स करने की सुविधा है, रिसोर्सेस है। तो ये आपको मैं समझा दिया इनइक्वालिटीज ऑफ इनकम और किस तरीके से रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम गवर्नमेंट करती है with respect to what taxation system. ठीक है, जब तक मैथमेटिकल और statistical एग्जाम्पल आप बच्चों को नहीं देंगे तो वो बच्चे नहीं समझेंगे, ये मेरा मानना है। इकोनॉमिक्स में ये statistical एग्जाम्पल्स देना ज़रूरी हो जाती है समटाइम्स, नहीं तो क्या ही बच्चे क्या ही समझेंगे। ठीक है, अब चलिए Progressive Taxation System में इसका डेफिनेशन क्या है? The one who is earning more, जो ज़्यादा कमाता है ज़्यादा टैक्स लो, जो कम कमाता है कम टैक्स लो। सो इनकम एंड टैक्स, ज़्यादा कमाता है ज़्यादा टैक्स लो, कम कमाता है कम टैक्स लो। This is called as progressive. Mean जितना आप प्रोग्रेस हो रहे हैं, जितना आप आगे बढ़ रहे हैं, जितना आप ज़्यादा कमा रहे हैं, आपके ऊपर हम ज़्यादा टैक्स लेंगे। ठीक है, फाइन। ये हो गया Progressive Taxation System और इससे पूरे के पूरे चार ऑब्जेक्टिव्स हम फुलफिल करते हैं। Inequalities of income basically reduce किया जाता है। नाउ अब एक statistical एग्जांपल देख लेंगे यहाँ पे। ओके, जो 10 लाख कमा रहा है, गवर्नमेंट इनके पास से लेगी 10%, तो 10 लाख का 10% गवर्नमेंट लेगी तो टैक्स इनके ऊपर कितना पड़ेगा?
Okay, 1 lakh rupees tax पे करते हैं। मिस्टर एक्स, हमारे जो मिस्टर एक्स है हमेशा हमारे डिस्कशन में इन्हों ही होते हैं, ठीक है। मिस्टर एक्स 10 लाख कमाते हैं सालाना, तो उनको 10% टैक्स लगेगा 1 लाख रुपए, ठीक है। और हमारे पास है मिस्टर वाई, ये 5 लाख कमाते हैं, इनसे कम कमा रहे तो गवर्नमेंट इनसे 5% ही टैक्स लेगी। गवर्नमेंट इनसे कितना टैक्स लेगी? 5% ही लेगी। 5 लाख का 5 परसेंटेज कितना होता है? 50,000 होता है, ठीक है। 5 लाख का कितना 5% होता है? 50,000 ही होता है। रिमेंबर दिस पॉइंट। तो 10 लाख जो कमा रहे हैं उनके ऊपर ज़्यादा टैक्स लगा के हम ज़्यादा बन रहे हैं, जो कम कमा रहे हैं गवर्नमेंट उनके ऊपर कम लगाती है, मगर जो मतलब क्या है, जो ज़्यादा कमा रहे हैं उनके ऊपर ज़्यादा टैक्स लगेगा। इसे ही हम बोलेंगे Progressive Taxation System। जितना आप आगे बढ़ेंगे उतना आपको टैक्स लगेगा, ठीक है। अभी यहाँ पे देख लीजिए, जब ये मिस्टर एक्स 10 लाख में से 1 लाख रुपए गवर्नमेंट को बनते हैं तो इनके पास कितने पैसे बचेंगे? 9 लाख बचेंगे, ठीक है। इनके पास कितने पैसे बचेंगे? 9 लाख। मिस्टर वाई जो है, जो 5 लाख कमाते हैं, 5% गवर्नमेंट को टैक्स बनेंगे, तो इनके पास 50,000 अगर 5 लाख में से चले जाएंगे तो इनके पास कितने बचेंगे? 4,50,000 बचेंगे, ठीक है। क्लियर और नॉट? 4,50,000 बचेंगे। नाउ अभी देखिए इनइक्वालिटीज रिड्यूस हुए या नहीं हुए देखेंगे हम। पहले दोनों में क्या था डिफरेंस? इनइक्वालिटीज ऑफ इनकम का डिफरेंस था 5 लाख। टैक्सेशन लगाने के वजह से 9 लाख और 4.5 लाख, ठीक है, तो यहाँ पे 50,000 5 लाख हो जाएंगे, उसके में 6 लाख, 7 लाख, 8 लाख, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 4,50,000 का डिफरेंस रहेगा उतना ही। तो पहले दोनों में कितना डिफरेंस था इनकम का? 5 लाख था। टैक्स लगाने के वजह से दोनों में डिफरेंस कितना हो गया? 4,50,000 का हो गया। मतलब Progressive Taxation System में इनइक्वालिटीज रिड्यूस हो रहे हैं या नहीं हो रहे? पहले 5 लाख का डिफरेंस था, अभी 4.5 लाख का हो गया, तो ठीक है, हाँ इनइक्वालिटीज रिड्यूस हुए हैं, हम इस तरीके से कह सकते हैं। I guess this is clear to you, ठीक है। अभी देखना है, अभी हम देखेंगे proportional taxation system. Proportional, proportional taxation system में ये होता है, आप कितना भी प-, कमाओ उसकी कुछ कंसिडरेशन नहीं होता है, कुछ लीनियंस या कुछ एग्जेम्पशन नहीं मिलता है, सबको एक ही टैक्स लगेगा। मतलब क्या है, घर में 10 लोग हैं, 2 लोग माल न्यूट्रिशन है, 8 लोग हेल्थी है, बट घर में, घर में डैडी सबको एक ही एप्पल दे रहे हैं। नहीं भाई, सबको एक जैसा, मैं किसी को डिफ्रेंशिएट नहीं कर रहा हूँ, सबको एक जैसा। तो घर में डैडी ये नहीं देख रहे हैं कि भाई 2 बच्चे माल न्यूट्रिशन है, बाकी के पूरे हेल्थी है, तो उनमें से थोड़ा-थोड़ा इनको ज़्यादा दूँ। तो इस तरीके का सिस्टम यहाँ पे नहीं होता है, जो कि प्रोग्रेसिव में हुआ था। प्रोग्रेसिव में जो कम कमाता है उसको कम टैक्स लग रहा था, जो ज़्यादा कमाता है तो उसको ज़्यादा टैक्स लग रहा था। मीन्स वहाँ पे जो कम खा रहा उसको ज़्यादा दे रहे थे, जो ज़्यादा खा रहा उसको कम दे रहे थे, ऐसा। यहाँ पे वैसा नहीं होता है proportional taxation system में। यहाँ पे भी आप देखिए, मिस्टर एक्स अगर 10 लाख कमाते हैं तो इनको हम 10% टैक्स रेट रखेंगे, तो ऑब्वियसली 1 लाख वो टैक्स में बनेंगे, टैक्स में 1 लाख बनेंगे। और इनके पास अगर हम देखें तो इनके पास कितने बचेंगे पैसे, इनके पास बचेंगे 9 लाख। ठीक है, इनके पास बचेंगे पैसे कितने, 9 लाख बचेंगे। ठीक है, अभी मिस्टर वाई को आप देख लो, मिस्टर वाई की सैलरी कितनी है, 5 लाख है। 5 लाख में भी 10% लगेगा इनको, 5 लाख में 10% लगेगा। तो 5 लैक्स ऑफ 10% कितना होता है, 5 लैक्स ऑफ 10% कितना होता है, तो अब यहाँ पे देख सकते हैं, मुझे भी कैलकुलेट करना पड़ेगा ऑब्वियसली, सेम ओल्ड मेथड करूंगा मैं भी। 50,000, तो ये 50,000 टैक्स बन रहे हैं, तो इनके पास कितने बचे, 4,50,000 रुपए बचे। कितने बचे, 4,50,000 रुपए बचे। ठीक है, right, getting my point here. तो दोनों को टैक्स रेट सिस्टम सेम होता है यहाँ पे। ठीक है, अपन एक ये भी कर लेना तो बेटर होगा। ठीक है, तो यहाँ पे, यहाँ पे देखिए आप, ये मिस्टर वाई जब 5 लाख कमा रहे थे, 5 लाख के 5% 50,000 नहीं होंगे, 25,000 ही होंगे। ये थोड़ा मैं मिस्टेक करा था। ठीक है, सो 5 लाख के ऊपर अगर हम 5% निकालेंगे तो आप 25,000 टैक्स में देंगे। मीन्स जो 5 लाख कमा रहे हैं, अगर उन्होंने 5% टैक्स बनेंगे तो 25,000 गवर्नमेंट को देंगे, तो इनके पास कितने बचेंगे, 4,75,000 बचेंगे। ठीक है, 4,75,000 बचेंगे।
क्लियर? यहां पे भी डिफरेंस की वही बात होती है, आप देख सकते हैं तीन लाख पच्चीस हजार रुपए यहां पे डिफरेंस आता है, ठीक है। चलो देखेंगे अभी। तो जो दस लाख कमा रहे हैं उनके ऊपर दस परसेंट टैक्स पड़ेगा और दस लाख का दस परसेंट होगा एक लाख। एक लाख रुपए टैक्स में जाएंगे दस लाख में से, बचे कितने मिस्टर एक्स के पास नौ लाख, मिस्टर वाई के पास पांच लाख रुपए हैं, ठीक है, और कम कमा रहे हैं तो कम टैक्स लगेगा पाँच परसेंट। पाँच परसेंट पाँच लाख के ऊपर पच्चीस हज़ार रुपये गवर्नमेंट को बनेंगे और इनके पास कितने बचते हैं चार लाख पच्चीस हज़ार बी के पास, एक्स वाई के पास बचते हैं। तो अभी टैक्स नहीं लगाने से पहले, ओके, टैक्स नहीं लगाने से पहले दोनों में कितना था इनकम इनइक्वालिटी का डिफरेंस? पांच लाख था, दस लाख पांच। टैक्स लगाने के बाद एक्स के पास आ गए हैं नौ लाख, वाई के पास आ गए हैं चार लाख पच्चीस हजार। दोनों में क्या डिफरेंस है? चार लाख पच्चीस हजार का डिफरेंस है, चार लाख पच्चीस हजार का डिफरेंस है, ठीक है। तो ये हो गया प्रोग्रेसिव। अब प्रोपोर्शनल में क्या हुआ आप देखिए, अभी भी जब टैक्स नहीं लगाए हैं तो डिफरेंस तो पांच लाख का ही है, ठीक है, मगर यहां पे टैक्सेशन सेम हो गया है दस परसेंट दस परसेंट। तो दस लाख के ऊपर दस परसेंट एक लाख टैक्स में जा रहे हैं एक्स के, पांच लाख के ऊपर दस परसेंट वाई, वाई के पचास हजार जा रहे हैं टैक्स में। तो फिर एक्स के पास बचे कितने नौ लाख, वाई के पास कितने बचे चार लाख पचास हजार, चार लाख पचास। तो दोनों में पहले डिफरेंस कितना था पांच लाख, टैक्स लगाने के बाद डिफरेंस कितना हो गया चार लाख पचास हजार। ओके, मतलब क्या है, progressive taxation system में अगर आप देखें तो चार लाख पच्चीस हजार रुपए का डिफरेंस था। अगर हम प्रोपोर्शनल में देखें चार लाख पचास हजार का डिफरेंस है, ठीक है। दोनों में भी इनइक्वालिटीज रिड्यूस हो रहे हैं, तो फर्क क्या है? प्रोग्रेसिव में भी पांच लाख का जो डिफरेंस था चार लाख पच्चीस हजार हुआ है, प्रोपोर्शनल में भी जो पांच लाख का डिफरेंस था चार लाख पचास हजार हुआ है। सो दोनों में भी क्या हुआ, इनकम इनइक्वालिटीज का डिक्रीज हुआ, रिडक्शन हुआ। फिर ये दो सिस्टम में ऐसा क्या ही नया फर्क है जो हम इसको अलग पढ़ रहे हैं? तो सिंपल है, यहाँ पे अगर आप प्रोग्रेसिव में देखेंगे एक्स और वाई के बीच में प्रोग्रेसिव में चार लाख पच्चीस हजार का डिफरेंस आया, वाई के बीच में देन अगर हम ये प्रोग्रेसिव है, ये प्रोपोर्शनल है, वाई को अगर हम देखेंगे, अब प्रोपोर्शनल में हम अगर देखेंगे तो ये डिफरेंस आया चार लाख पचास हजार, ठीक है। सो बेसिकली प्रोग्रेसिव में, बेसिकली प्रोग्रेसिव में ज्यादा बहुत फास्ट रेट से इनकम इनइक्वालिटी डिक्रीज होते हैं, वेरास proportional taxation system में स्लो रेट से होते हैं। यहाँ पे डिफरेंस ज्यादा बढ़ गया, ठीक है, मतलब दो लोग डिफरेंस पाँच लाख का डिफरेंस था, इतना ज्यादा करीब हो गया। ये क्या है, four lakh twenty five thousand यहाँ पे आ गया, ये अभी दूर है, ठीक है, प्रोपोर्शनल में थोड़ा दूर है, प्रोग्रेसिव में जरा नजदीक आ गया, right. So in progressive taxation system basically income inequalities reduction बहुत फास्टर रेट में होते हैं, रिमेंबर दिस पॉइंट, ठीक है। चलिए, अगर आपको फिर भी समझ में नहीं आया तो कमेंट सेक्शन में लिखिए, मैं इसका आपको एक बार वीडियो बना दूंगा, ठीक है। तो दो हमारे टॉपिक्स हो गए हैं। अभी हम पढ़ेंगे Regressive Taxation System क्या है। बेसिकली Regressive Taxation System में जो ज्यादा कमाते हैं, मोर इनकम अर्नर्स, जो ज्यादा कमाते हैं उनको टैक्स कम लगता है, और लेस इनकम अर्नर्स उनको टैक्स ज्यादा लगता है। यही फर्क है दोनों में, रिमेंबर दिस पॉइंट। और ये taxation system तो ऑब्वियसली आप समझ सकते हैं कि ये सही taxation system नहीं है, बट इसका एक यूज है। ये इन्फ्लेशन के जब काम में आता है। इन्फ्लेशन क्या सिनेरियो है, इन्फ्लेशन कैसा सिनेरियो है जहाँ के सप्लाई कम होती है डिमांड से, मैं बहुत सारे लोग चाहते हैं प्रोडक्ट बट सप्लाई नहीं होती है। तो जब गवर्नमेंट क्या करेगी, जो ज़्यादा सप्लाई करेगा, जो ज़्यादा प्रोड्यूस करेगा, हम उसको टैक्स कम करेंगे। अगर एक्स टेन टन्स प्रोड्यूस करता है टोमेटो तो उसको हम पाँच परसेंट ही लेंगे। वाई अगर आठ टन करता है तो उसको हम सात परसेंट लेंगे। अगर कोई जेड होता है वो पा-, चार टन करता है तो गवर्नमेंट उससे दो परसेंट लेगी, नौ, नौ परसेंट लेगी। तो बोलने का मतलब क्या है, जो ज़्यादा प्रोड्यूस करता है उसके ऊपर टैक्स कम लगाएंगे गवर्नमेंट बोलती है। इसलिए बोलती है कि ज़्यादा से ज़्यादा सप्लाई हो, बहुत सारे लोग एंटरप्रेन्योर्स आए, बहुत सारा इन्वेस्टमेंट हो उसमें, और बहुत सारे इन्वेस्टमेंट से बहुत सारा प्रोडक्शन हो और इन्फ्लेशन के प्राइसेस घटे। सो बेसिकली Regressive Taxation System इसलिए हमें काम में आता है। गेटिंग माय पॉइंट हियर। ये हो गए हमारे तीन टाइप्स ऑफ taxation system. आज के, अ, टाइम में हमारा जो लास्ट टॉपिक आज रहेगा वो है Cess और surchages क्या है? What is the meaning of cess and what is the meaning of surcharge? ये बात तो याद रखिए, Cess और surcharge ऐसे चीजें होते हैं जो कि एडिशनल गवर्नमेंट कलेक्ट करती है अपार्ट फ्रॉम टैक्सेस। टैक्सेस तो गवर्नमेंट लेती है इनकम के ऊपर, वो इनकम खाली आपकी सैलरी नहीं, वो आपकी प्रॉफिट भी हो सकती है, वो आपकी इंटरेस्ट भी हो सकती है। इनकम बहुत अलग-अलग फॉर्म में होती है, मैं जो ऑलरेडी आपको बेसिक्स में पता, पढ़ा चुका हूँ। तो यहाँ पे Cess और surcharge टैक्स के अलावा और एक्स्ट्रा टैक्स कलेक्ट किया जाता है in the form of cess, in the form of surcharge. ठीक है, Cess क्या है? ए फॉर्म ऑफ टैक्स है, charge over and above the base tax liability. हमारी जो टैक्स लायबिलिटी होती है, अगर मैं 10 लाख कमाता हूं तो 30% मुझे बनना जो है वो 30% के, 30% क्या है मेरी बेस है, क्योंकि मेरा बेस कितना है 10 लाख रुपए में बेस है। मैं 10 लाख कमाता हूं तो मेरा बेस है, ये बेस के ऊपर टैक्स लगेगा नहीं लगेगा? लगेगा। सो ये टैक्स बेस के ऊपर लायबिलिटी मुझे है, हाँ है, कितने बनना है 30%, तो मेरा बेस क्या है 10 लाख, ये बेस के ऊपर टैक्स की कुछ लायबिलिटी है, हाँ है, तो टैक्स बेस लायबिलिटी बोलते हैं। इसके ऊपर लगेगा, इसके एक्स्ट्रा लगेगा, that is called as cess. Surcharge भी वो है, same to same additional charge है, एसेंशियली ये टैक्स लिविड ऑन टैक्स, ये टैक्स के ऊपर टैक्स लगता है, ऐसा नहीं कि ये अलग सा लगता है, मीन्स टैक्स के अलावा एक नया आपको लेंगे, बट इसका जो है ये टैक्स कितना बने उसके ऊपर ही लेंगे, वो टैक्स जितना बनते हैं वो उसके ऊपर ही लेते हैं। मतलब क्या है, अगर 10 लाख में 30% मैं टैक्स बनता हूं, 30% प्लस 2% surcharge ऐसा लेते हैं, एक्स्ट्रा लेते हैं। यहां पे ऐसा नहीं लेंगे, यहां पे समझिए टैक्स 1 लाख है ना, तो 1 लाख के ऊपर ही लेंगे। टैक्स अगर 1 लाख बनता हो तो फिर वो 1 लाख के ऊपर इतना परसेंटेज देना, 1 लाख के ऊपर इतना परसेंट। सो ये Cess अलग से लिया जाता है, वेराज surcharge जितना टैक्स बनते हैं वो टैक्स के ऊपर एक परसेंटेज गवर्नमेंट देती है, उसे बनने को हम surcharge बोलते हैं। बट बेसिकली दो भी एक्स्ट्रा कलेक्ट किए जाते हैं apart from tax. Impose additionally when the state और the central government raises funds for specific purposes. Cess specific purposes के लिए लिया जाता है। 2000 जब बीजेपी गवर्नमेंट नई नई आई थी तो वो स्वच्छ भारत मिशन शुरू करे थे। कभी भी हम होटल में खाते थे तो बिल के ऊपर स्वच्छ भारत Cess लिखा हुआ आता था, 0.03% कुछ Cess लेते थे हमारे पास से। तो वो Cess का मतलब है कि गवर्नमेंट एक पर्टिकुलर पर्पस के लिए ली है, साफ सुथरा करने के लिए India को ली है, और गवर्नमेंट उस पर ही खर्चा करेगी। जैसे कि पब्लिक अकाउंट्स ऑफ India में हम पढ़े थे, ओके, प्रारंभिक शिक्षा कोर्स पढ़े थे, वहाँ पे भी Cess लगाया जा सकता है। Funds, public accounts of India में जो भी फंड्स होते हैं उसमें ही पैसा जमा होता है और उस, वो जिस पर्पस के लिए लिया जाता है पब्लिक अकाउंट्स ऑफ India में, उसके, उसमें से वो पर्पस के लिए ही एक्सपेंडिचर करना होता है।
सो Cess भी जिसके लिए लिया जाता है उसके लिए ही एक्सपेंडिचर करना है। बट यहाँ पे surcharge ऐसा नहीं होता है, ये एक्चुअली पेएबल टैक्स है, आपको पे करना पड़ेगा, नॉट ऑन इनकम। आप जितनी इनकम जनरेट करती हैं उसके ऊपर टैक्स नहीं लगेगा, जो आप टैक्स बनते हैं वो टैक्स के ऊपर एक परसेंटेज और एक्स्ट्रा बनना पड़ेगा, that is called as what, surcharge. Cess permanent source of income नहीं है, क्योंकि गवर्नमेंट Cess लगाती है, वो पर्पस होने के बाद में फिर वो Cess गवर्नमेंट निकाल देती है, लेकिन स्वच्छ भारत Cess अभी हमारे पास नहीं है, वो गया, ठीक है। Surcharge भी परमानेंट है बोल के हम नहीं बोल सकते हैं, बट एज ए कस्टमर ही कभी इसको निकाले नहीं है, ये हमेशा से ही चलते हुए आ रहा है since the time of independence. So ये बेसिकली परमानेंट, यूजुअली परमानेंट होता है, बस Cess परमानेंट नहीं होता है, निकालते हैं फिर नए लाते हैं, निकालते हैं लाते हैं। It can be levied on both indirect and direct taxes. मतलब हमारी जो डायरेक्ट इनकम पे भी Cess लगा सकते हैं, एक इंडिविजुअल पे लगा सकते हैं, या कुछ गुड पे भी लगा सकते हैं। ओके, लाइक, uh, जो कंपनीज कोल प्रोड्यूस कर रही हैं तो कोल प्रोडक्शन में आता है तो उनके ऊपर तो जीएसटी लगेगा ही लगेगा, प्लस उनको Cess भी बनना है क्योंकि वो एनवायरनमेंट को ख़राब कर रहे हैं कोल माइनिंग करके। सो वो जो Cess से गवर्नमेंट को पैसा आएगा कोल Cess से, वो Cess से वो गवर्नमेंट एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन मेजर्स लेगी। सो एक तरफ से कंपनी जीएसटी तो बनी रही है कोल माइनिंग के लिए, ऊपर से Cess भी बन रही है। गेटिंग माय पॉइंट? तो कंपनी के ऊपर भी लगेगा, इनडायरेक्टली वो हमारे ऊपर आएगा, फिर वो कोल बेचेंगे तो फिर हमें बेचेंगे, फिर वो कोल बेचने से वो Cess बन के ही इंक्लूसिव ऑफ ऑल टैक्सेस बना के ही हमें Cess के जो भी चार्जेस है वो इंक्लूड करके ही हमें बेचेंगे कोल, राइट और रॉन्ग? तो Cess लगता है डायरेक्ट हमारे एक इंडिविजुअल पे भी लगता है, इनकम पे भी लग सकता है, या Cess इनडायरेक्ट पे भी लगता है। Surcharge बेसिकली इंडिविजुअल्स पे ही लगता है, ये इनडायरेक्ट टैक्सेस पे नहीं लगता है। मीन्स अगर आप चेयर खरीदेंगे, अगर आप लाइट खरीदेंगे तो इस पे नहीं लगता है, बट यहाँ पे लगने के चांसेस, चांसेस क्या यहाँ पे लगते भी हैं, ठीक है। और जो भी पैसा Cess में आता है पब्लिक अकाउंट्स ऑफ India में जाएगा, जो भी पैसा surcharge में आता है ये कंसोलिडेटेड फंड ऑफ India में जाएगा। सो surcharge का पूरा पैसा कंसोलिडेटेड ऑफ India में जाएगा, जहां पे परमिशन ऑफ पार्लियामेंट मस्ट हो जाती है। वेराज Cess में जो भी पैसा आएगा पब्लिक अकाउंट्स ऑफ India में जाएगा, पार्लियामेंट से अप्रूवल लेना जरूरी नहीं है। ओके, देखिए मैं थोड़े एग्जांपल्स मेंशन कर रहा हूँ। यहाँ पे एजुकेशन Cess लिया जाता है, सैनिटेशन Cess लिया जाता है, फ्लड्स के, फ्लड्स के लिए भी ले सकते हैं कभी भी, ठीक है, गवर्नमेंट ले सकती है फ्लड्स के लिए, डिजास्टर के लिए भी ले, ये अप्लीकेबल यहाँ पे एक पर्पस के लिए नहीं लेते हैं, इंडिविजुअल डायरेक्टली पे कर देता है, जिसके ऊपर लगता है वो पे कर देता है, ठीक है। जीएसटी देखिए आप यहाँ पे लग्जरी आइटम पे एक एक्स्ट्रा Cess लगेगा। अब आप डायमंड लेंगे तो डायमंड माइनिंग करेंगे तो वहाँ पे जीएसटी तो लगेगा। अब आप अनकट डायमंड लिए ना, बड़ा वाला डायमंड लिए ना, तो एक Cess भी दो ऐसा। ओके फाइन, तो यहाँ पे एप्लीकेबल नहीं होता है। अगर Cess अगर हम कलेक्ट करते हैं एक पर्टिकुलर पर्पस के लिए समझो स्वच्छ भारत Cess 2023 से 24 तक स्वच्छ भारत Cess में 100 करोड़ आए। 100 करोड़ में गवर्नमेंट 50 करोड़ ही एक्सपेंडिचर करी और 50 करोड़ बच गए, जो कि 2024-25 में भी उसमें रखे हुए हैं। क्या वो जो बचे सो पैसे किसी और चीज को गवर्नमेंट दे सकती है क्या? क्या स्कूल बनाने के लिए या स्कूल इंफ्रास्ट्रक्चर को दे सकती है क्या? नहीं। अगर पैसे अनस्पेंट हुए तो उसे किसी और पर्पस के लिए एलोकेट नहीं किया जाता है। जो पर्पस के लिए Cess में पैसे गवर्नमेंट कलेक्ट करती है वो ही काम के लिए पैसे यूज करना है, चाहे वो ये साल रहो या नेक्स्ट ईयर रहो या कभी भी रहो। ओके, यहाँ पे ऐसा नहीं होता है। Government, uh, consolidated fund of India में गवर्नमेंट मन चाहे जैसा यूज कर सकती है पैसे, तो यहाँ पे स्पेसिफिसिटी ऑफ एक्सपेंडिचर नहीं होता है from the government point of view. Cess और surcharge स्टेट गवर्नमेंट्स को नहीं दिए जाते हैं, ये बो-, बोथ भी okay, both are retained by the centre. Central government खुद रख लेती है, स्टेट गवर्नमेंट्स को नहीं देती है। वो फाइनेंस कमीशन में आप पढ़ेंगे कौन से गवर्नमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट को, अ, कौन से टैक्सेस स्टेट गवर्नमेंट को सेंट्रल गवर्नमेंट शेयर करती है, कौन से टैक्सेस स्टेट गवर्नमेंट से शेयर नहीं करती है सेंट्रल गवर्नमेंट, वो आप फाइनेंस कमीशन में पढ़ेंगे। तो अभी के लिए याद रखिए, इसमें जो भी पैसा आ रहा है cess and surcharges are not shared by centre with the states. Remember this point, both are solely retained by the central government. Okay, cess में क्या होता है, स्टैंडर्ड रेट होता है, मीन्स स्वच्छ भारत Cess, आप कितना भी कमा लो, 1 लाख कमाओ, 1 करोड़ कमाओ, 0.03% देना है तो एक ही स्टैंडर्ड रेट लगेगा। बेसिकली यहाँ पे proportional taxation system होता है। Cess में क्या होता है, proportional taxation system लगता है। ओके, स्टैंडर्ड रेट सबके लिए एक, गरीब से गरीब, अमीर से अमीर। वेराज surcharge में ऐसा नहीं होता है। अगर 50 लाख से ज्यादा कमा रहे हैं सालाना तो एक surcharge आपका अलग होगा, 10% होगा। अगर पचास एक करोड़ से ज्यादा कमा रहे हैं तो आपको 15% होगा। तो बेसिकली यहाँ पे progressive taxation system basically यहाँ पे अप्लाई किया जाता है surcharge पे। जितना ज्यादा आपकी इनकम सोर्स होगी उतना ज्यादा यहाँ पे आपको टैक्स लेंगे। ठीक है, ये हो गया है Cess and surcharges का डिफरेंस। अभी देखिए types of cesses in India. एक तो है हमारे पास एजुकेशन Cess, एक तो है एजुकेशन Cess जो कि हमारी गवर्नमेंट अपनी country की क्वालिटी, एजुकेशन ऑफ क्वालिटी बनाने के लिए ही कलेक्ट करती है हमारे पास से और हम उसे पे करते हैं, गवर्नमेंट यूज करती है। हेल्थ एंड एजुकेशन Cess ये budget 2018 में प्रपोज किया था मिस्टर our farmer और लेट अरुण जेटली साहब ने। वो basically, uh, health needs of rural and rural below poverty line people के लिए। स्वच्छ भारत Cess 2015 में लाए थे, 0.5% लेते थे हमारे पास से। ये नेशनल कैंपेन गवर्नमेंट ने शुरू किया था जहाँ पे क्लीन एंड ग्रीन country बनाने वाले थे। फोर्थ Cess है हमारे पास कृषि कल्याण Cess। ये Cess भी हमारे पास से एग्रीकल्चर economy, कृषि मीन्स एग्रीकल्चर कल्याण मीन्स एग्रीकल्चर डेवलपमेंट के लिए हर एक के पास से Cess लेते थे और ये भी 0.5% से कलेक्ट किया जाता था। तो अभी भी गवर्नमेंट एजुकेशन Cess लेती है, हेल्थ एंड एजुकेशन Cess, ये एजुकेशन Cess के बाद में ये ले रही है, उसके बाद स्वच्छ भारत Cess अभी एक बार ले रही थी, अभी बंद हो गया है। कृषि कल्याण Cess के बजाय और एक Cess आ गया, ये भी अभी नहीं है।
ओके, इंफ्रास्ट्रक्चर सेस बजट 2016 में आया था। ओके, जो भी, अ, प्रोडक्शन कर रहे हैं व्हीकल्स, हीरो होंडा रहो, मारुति सुजुकी रहो, एम जी हेक्टर रहो, उनके ऊपर लगेगा। ओके, इंफ्रास्ट्रक्चर सेस, क्योंकि वो व्हीकल्स प्रोड्यूस कर रहे हैं, फिर वो व्हीकल्स हम रोड पे चला रहे हैं, रोड खराब हो रही है, फिर गवर्नमेंट रोड डाल रही है, तो फिर वो रोड डालने का पैसा, वो पॉट होल्स कवर करने का पैसा, एक्सीडेंट नहीं होने की वजह से डिवाइडर डालने का पै-, पैसा। सो गवर्नमेंट जो प्रोड्यूस करती है और जो चला रहे हैं दोनों के पास से पैसे लेकर रोड का डेवलपमेंट करती है। एग्री सेस 2021 में आया। एग्री सेस वो जो कृषि कल्याण सेस को निकाल के उसका नाम एग्री सेस, एग्रीकल्चर डेवलपमेंट के लिए एक सेस लाया गया है 2021 में। उसको फिर चेंज करके एग्री इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट सेस बनाया गया है 2022 में। ठीक है, ये हो गए हमारे different types of cess and surcharges. I hope this is all clear to you. अगर आपको डाउट है तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं। Thank you.